असलाम अलेकुम फ्रेंट्स आज हम अपनी गाड़ी में डेफेंशल ऑईल जो है वो चेंज करने जा रहे हैं यह हमारी गाड़ी है तो हमने इसका आज आज चेक किया है तो बहुत ही ना होने के परावर था थोड़ा बहुत निकला है तो वह भी हम आपको दिखाते हैं कि यह आज इसमें से निकला है और बहुत ही थोड़ा सा रह गया और यह बिल्कुल डेट हो चुका है यह बिल्कुल डार्क ब्लैक यह है ठीक है तो यह हम चेंज कर रहे हैं आप तो दिखाएंगे भी हम प्रोसेस सारा कि कैसे आप एजली खुद कर सकते हैं वड़ी उची नीचे ताके थोड़ा जिफ्ती रहे हमारी और हम दे नीचे अंदर भुषके और अराम से इसका ट्रेन जो प्लग है वो निकाला निकाल को इसका वाल जो ओल्ड वाला था वो सारा बार निकाल लिया है और अब हम इसमें नया आल डालेंगे तो हम यह लेकर आगें अब यह है तो यह अब हर गाड़ी का अलग अलग होती है अब इसमें 75W90 तो यह तकरीबन तीन कॉर्टर डलने है यह एक कॉर्टर है हमारे पास तो हम यह आज ता करके इसको डालेंगे पूरा फिल करेंगे और एवरिज तक देखेंगे वह भी हम आपको दिखाएंगे वीडियो मे यह तो यह तो यह जो लूब्रिकेंट है इसकी कैसे पेचान करेंगे क्या हमें सच करना पड़ेगा लेने के लिए गिल्कुल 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 कभाएजगा जो चे क्रिके और हम आप की अमने की किया थे चीट करेंगे दोखनी बाक जो में हमारा 2인이 की किया है तो में इसका सप्स्रihकुल करने के वास तो सर्च करने के बाद जो इसमें या bana कि इसमें या पैज़ा है और महेंगी होगी तो लाजभी बात किए के वह हूल तो मतलब यह के गूगल पर यह आएगा तो यह समें पावर आ जाएगी कि भाई फ़ला गाड़ी में आपको यह पावर डाला है तो आप एजली वह पर्चेस करें और इसमें टोटल कितने नट कुल ले इसमें एक होता है चेकिंग लेवल के लिए लेवल चेक करने के लिए त जो आपका यह पूरा डिफेंशल का सिस्टम है उसके सामने आपको बोल्ड दिख जाएगा तो आपने वो खोलना है सबसे बहले खोल के उंड़ी चेक करना है कितना लेवल है अगर आपको कम लेगे तो आप उसको फिल करें और एक इतने हद तक फिल करें कि वह भार ना हो तो आपने इसको फिल कर देना है अगर बिल्कुल ही नहीं था तो हमने इसको नीचे से ब्रेंट करके जो निकाल आपको दिखाए अब अब मजीद वीडियो हम दिखाते है नाजरीन को कि यह दो नट का हाई जाते है और किस तरह से आपने नीचे जाना होता है देखें यह जर्व आपने यह गद्दा बिचा लें गद्दा बिचाने के बाद आप यह देख सकते हैं यह दो नट खुले में है एक जो है वह इंसर्ट का है यहां से हम लेविल चेक करते हैं उंगली डालके कि आया के यह वायल लग रहा है उंगली पर या नहीं अगर वायल नहीं आता है यह और डिफ्रेंशल फूट वाइल के लिए कोई मेकैनिक के पास जाने की जरूरत नहीं है अगर आपकी गाड़ी उंची है तो आपको तो जरूरत ही नहीं है जैक वैक की यह स्टैंड की तो यह आप ड्रेंड कर दें यहां से और यहां से आप इंसर्ट कर दें तो इ